Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी पेड़े। जी हाँ, इसे बनाना बहुत आसान है, झटपट से बनाकर तैयार करेंगे और घर की ही चीज़ों से ये बनकर तैयार हो जाएगा। तो चलिए फिर देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं। तो फ्लेम ऑन करके रख दिया है मैंने पैन। अब डालेंगे इसमें एक कटोरी के करीब गेहूं का आटा। जी हाँ, आटे का इस्तेमाल करेंगे। साथ में ही एक कटोरी में डाल रही हूँ इसमें बेसन। तो दोनों चीज़ों को मैंने अच्छी तरह से छान लिया है। अब हमें इसे करना है ड्राई रोस्ट। फ्रेंड्स, कम से कम 10 से 15 मिनट तक हम इसे ड्राई रोस्ट करेंगे और फ्लेम इसकी बिल्कुल लो रखेंगे। लो फ्लेम पर ही हमें इसे अच्छी तरह से भुनना है। समय बेशक थोड़ा सा ज़्यादा लग जाए, लेकिन आटा हमारा अच्छी तरह से या बेसन अच्छी तरह से भुनना बहुत ज़रूरी है। जब तक इसमें से बड़ी ऐसी खुशबू ना स्टार्ट हो जाए और हल्का सा कलर ना चेंज हो जाए, तब तक हम इसे भूनेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं ना, तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह से अच्छी अच्छी simple simple easy easy videos मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगी। तो चलिए फिर भूनते हैं इसे और लगाते हैं 10 से 15 मिनट इसे भूनने में। तो देखिए, हाई फ्लेम आप बिल्कुल मत कीजिए, नहीं तो ये बाहर से तो कलर आ जाएगा लेकिन अंदर से आटा हमारा कच्चा रह जाएगा। जो एक एक कण इसका भुनना है ना, वो हमें लो फ्लेम पर ही भुनना है, तभी उस, उसका टेस्ट बाहर खिलकर बहुत आता है। तो चलिए फिर भूनते हैं। तो देखिए, हल्का सा कलर इसका चेंज हो गया है ना, और बिल्कुल लो फ्लेम पर हम इसे भून रहे हैं। तो आप दो मिनट के लिए रेस्ट भी कर सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं कि लगातार इसे हम चलाते ही रहेंगे, तो रुक भी सकते हैं और आराम से फिर इसे भून लीजिए। तो 10 से 15 मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स और आटा हमारा बहुत अच्छी तरह से भून चुका है। आप देखिए कलर चेंज हो गया है ना। तो अब डालते हैं हम इसमें कुछ फ्लेवर्स। तो फ्लेवर्स के लिए मैं ऐड कर रही हूँ इसमें आधा चम्मच के करीब हरी इलायची का पाउडर। साथ में ही मैं डाल दूँगी इसमें दो बड़े चम्मच मिल्क पाउडर। देखिए, मावे का हम इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, लेकिन मावे वाला फ्लेवर इस मिल्क पाउडर से बहुत ज़बरदस्त आ जाएगा। और दो चम्मच मैं भरकर डालूंगी इसमें काजू और बादाम का पाउडर। आप इसमें कट करके भी आ, मिल्क ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने पाउडर फॉर्म में इसमें ऐड किया है। बहुत ही बढ़िया टेक्सचर भी आता है और टेस्ट भी बहुत ज़बरदस्त आता है। तो थोड़े ही देर और इसे हम भुनेंगे। फ्लेम अभी भी लो है, लो फ्लेम पर ही हमें सारा काम करना है। तो चलिए दो मिनट के करीब और हो गए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे दूध। तो दूध मैंने केसर डालकर मतलब गुनगुना दूध है, आ, उबला हुआ दूध है बिल्कुल, उसी उसी को हम लेंगे और उसी को इसमें ऐड करना है। तो देखिए, आप कच्चा दूध का इस्तेमाल मत कीजिए, उबला हुआ दूध ही आप इस्तेमाल कीजिए, रूम टेम्परेचर पर इस्तेमाल कीजिए। ये हल्का सा गुनगुना है तो वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बस अब थोड़ा थोड़ा दूध हम इस मिक्सचर में ऐड करेंगे। तो देखिए, हम घी वगैरह का इस्तेमाल इसमें बिल्कुल भी नहीं कर रहे हैं, तो दूध ही इसमें कमाल करने वाला है। तो चलिए मिक्स करते हैं इसे अच्छी तरह से। और बेसन का कलर बहुत ज़बरदस्त आएगा इसमें, लुक बहुत अच्छा आएगा पेड़े का, आप देखते जाइए। तो फ्लेम अभी भी लो है, लो फ्लेम पर ही मैं इसे अच्छी तरह से साथ के साथ भून भी रही हूँ और दूध थोड़ा और भी पक जाएगा। तो देखिए, इस तरह से गुठलियों को तोड़ते जाइए और इसे अच्छी तरह से मिक्स करते जाइए। तो ये देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया, आप देख रहे हैं ना। और दूध अच्छी तरह से सारे आटे में मिक्स हो चुका है। तो कितना आपको ड्राई लग रहा है, लेकिन ये लेकिन ये ड्राई बिल्कुल भी नहीं है। तो मुझे कम से कम दो तीन मिनट हो गए हैं इसे अच्छी तरह से मिक्स करते हुए, चलाते हुए, गुठलियाँ तोड़ते हुए। तो मिक्सचर हमारा बिल्कुल तैयार है। अब बारी आती है इसमें शुगर ऐड करने की। तो शुगर के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ इसमें बूरा यानी कि तगार। अगर आपके पास बूरा या तगार नहीं है तो आप इसमें चीनी को भी पीस कर ऐड कर सकते हैं। तो मैंने एक कटोरी इसमें डाल दी है तगार की और फ्लेम मैंने कर दी है ऑफ। देखिए मिक्सचर अभी काफ़ी गर्म है, तो हम तगार को उसी समय इसमें ऐड कर देंगे, मतलब कि वेट नहीं करेंगे ठंडा होने के लिए मिक्सचर को। तो साथ के साथ ही हम इसमें शुगर ऐड करेंगे ताकि जो शुगर है ना अच्छी तरह से इस मिक्सचर में मिक्स हो जाए। और देखिए आप देख रहे हैं ना कितना बढ़िया इसका मिक्सचर तैयार हो गया। डाल लेते हैं इसे एक बड़े बर्तन में, तो हल्का सा इसे ठंडा होने देते हैं। जो शुगर है ना मॉइस्चर अपना छोड़ देती है और उससे हमारा जो बाइंडिंग फॉर्म है ना बहुत बढ़िया रहता है। तो चलिए अब इसे शेप देते हैं बढ़िया सी, कोई भी जो भी आपको पसंद है आप इसे शेप दे सकते हैं मिठाई को, पेड़े को। तो देखिए मैं तो यही शेप दे रही हूँ, मुझे तो ये शेप बहुत पसंद आती है। ये देखिए अब इसके ऊपर हम लगाते हैं बादाम। तो मैंने एक बादाम के दो पीस कर लिए हैं और इसके ऊपर अच्छी तरह से लगा देंगे। अब देखिए लुक इसका, देख रहे हैं ना कितना ज़बरदस्त आया फ्रेंड्स। तो झटपट से बन गई है मिठाई, कोई ज़्यादा इंग्रेडिएंट इसमें ऐड नहीं हुए हैं, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स है और घर की चीज़ों से ही हमने बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो इसी तरह से मैं बाकी सारे पेड़े बनाकर तैयार करूँगी और फिर आपको दिखाऊँगी।
अगर आपको थोड़ा मिक्सचर थोड़ा ड्राई अगर लगे ना तो थोड़ा सा दो चार चम्मच दूध उसमें और ऐड कर सकते हैं। तो लीजिए, सारे पेड़े मैंने बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब इसको तोड़कर भी देख लेते हैं। या हाँ, देखिए कितना ज़बरदस्त लुक है और बहुत ही टेस्टी है। तो मैं तो करने वाली हूँ इसे इंजॉय। आप इसे कब बना रहे हैं मुझे ज़रूर बताएं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।